दोस्तों, द क्रू का ट्रेलर आ गया। क्रू में तीन महिलाओं की कहानी है, यानी कि तब्बू, कृति सनून और kareena kapoor Khan। ये तीनों एक ऐसे हवाई जहाज़ कंपनी में काम करती हैं जिसके मालिक के पास पैसे नहीं हैं। मतलब मालिक पूरी तरीके से दिवालिया या बैंक करप्ट है, लेकिन उसके जो अधिकारी हैं उनके पास भर भर के सोना है। अब इन लोगों की अपनी सैलरी नहीं आ रही है, ये अपने घर का खर्चा कैसे चलाएंगी, और उसके बाद यही कहानी थोड़ा सा इसमें झलक देखने को मिलती है। इसमें गोल्ड का हेर फेर दिखाया गया है, सोने की हेरा फेरी दिखाई गई है। ये सोना किसका है, कैसे हेरा फेरी करती हैं, इसमें किसकी एंट्री होती है। दिलजीत दोसांझ इसमें एक ऑफिसर बने हैं जो एयरपोर्ट पे कस्टम विभाग के ऑफिसर हैं जो चेकिंग करते हैं। तो इन तीनों महिलाओं का जो सामना है इन कस्टम वालों से होता है। किस तरह से किन परिस्थितियों में वो सोना बाहर ले जाने में कामयाब होती हैं, क्या-क्या अड़चनें आती हैं, क्या-क्या नहीं आती हैं, और क्या उनको जेल होती है या नहीं होती, ये सब सारी कहानी इस ट्रेलर में थोड़ी सी झलक के तौर पे दिखाई गई है। उनके खर्चे, उनके ऐशो आराम, उनकी अय्याशी, सब कुछ इस थोड़े से ट्रेलर में कवर करने की कोशिश की गई है। तो आप, अ, जैसा कि जानते हैं कि एकता कपूर जी ने इसको प्रोड्यूस किया है, जैसा कि वो महिला प्रधान सीरियल बनाती आई हैं, तो अब ये महिला प्रधान फिल्में उन्होंने बनाना प्रारंभ किया है। उसी में एक, एक फिल्म ये भी है, तीन महिलाओं की कहानी, और इसमें जो साइड में जो पात्र हैं, जो पुरुष पात्र हैं, उसमें दिल, दिलजीत दोसांझ और कपिल शर्मा की झलक देखने को मिलती है। बाकी बस ट्रेलर में यही दिखता है। गाने को रिक्रिएट किया गया है, कौन सा, चोली के पीछे क्या है, सुभाष घई की फिल्म जो खलनायक, उससे लिया गया गाना। जब खलनायक फिल्म आई थी तब ये गाना बहुत विवादों में आया था, अब ये फिल्म में दोबारा बजा है। इसके अलावा इसमें एक और गा-, गाना, इसका घाघरा नामक गाना जो है अभी हाल ही में रिलीज हुआ, लेकिन वो गाना पूरा नहीं, उसका सिर्फ टीज़र आउट हुआ है, क्योंकि गानों का टीज़र आउट होने लगे हैं। उसको इला अरुण मैम ने गाया है, तो वो गाना भी असरदार है। तो क्या ये गानों की वजह से हिट होगी या फिर अपने कहानी की वजह से, ये तो जब ये फिल्म रिलीज होगी तब हम देखेंगे। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्ते, जय श्री राम।